नमस्कार दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है वो आज HPU ने नए सात काउंसलिंग शेड्यूल जो है वो जारी करे हैं। इसी के साथ जो आपके पीजी एग्जामिनेशन हो रहे हैं उनकी डेट शीट में यहाँ पे कुछ एक Change जो है वो हुए हैं और साथ में ही आज HPU ने एक स्पेशल डेट शीट जो है वो अनाउंस करी है, जो यहाँ पे B A B S C B com third year और B A B S C B com second year के लिए जो है वो रहने वाली है। तो ये सारे अपडेट क्या हैं ये जानने के लिए वीडियो में बने रहें। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे नए काउंसलिंग शेड्यूल्स की बात करें तो आप यहाँ पे जो है HPU की साइट पे जाके नीचे स्क्रॉल डाउन करके रिसेंट न्यूज़ में चेक कर सकते हो कि यहाँ पे जो आज HPU है उसने यहाँ पे पॉपुलेशन जो आपका रिसर्च डिप्लोमा होगा उसका काउंसलिंग शेड्यूल जारी कर दिया है। इसी के साथ आपका यहाँ पे डिप्लोमा इन योगा स्टडीज़ का काउंसलिंग शेड्यूल जो है वो भी जारी कर दिया है। साथ में आपका एमएससी एनवायरनमेंट साइंस का काउंसलिंग शेड्यूल यहाँ पे जारी हो गया है। साथ में आपके यहाँ पे जो आपका सर्टिफिकेट डिप्लोमा था फ्रेंच जर्मन रशियन लैंग्वेज में उसका यहाँ पे काउंसलिंग शेड्यूल जो है वो जारी हो गया और साथ में मेरिट लिस्ट जो है वो भी आ गई है। इसी के साथ आपका M B A rural development की यहाँ पे जो आपका एंट्रेंस टेस्ट हुआ था उसका यहाँ पे काउंसलिंग शेड्यूल और मेरिट लिस्ट जो है वो यहाँ पे आ चुकी है। साथ में आपका जो बैचलर इन होटल मैनेजमेंट है उसकी एडमिशन लिस्ट भी यहाँ पे आ गई है। साथ में ही आपका यहाँ पे M A defence and strategic studies के जो आपका मेरिट लिस्ट है वो भी आ गई है। आपके साथ में जो एम बी ए एडमिशन का शेड्यूल था वो भी यहाँ पे अनाउंस हो गया है। साथ में आपका जो L L B in sorry जो आपका यहाँ पे बैचलर ऑफ लाइब्रेरी है उसका यहाँ पे काउंसलिंग शेड्यूल आ गया है और साथ में ही आपका यहाँ पे एमएससी माइक्रो बायोलॉजी का काउंसलिंग शेड्यूल जो है वो भी आ गया है। और साथ में भी यहाँ पे अभी यहाँ पे जो काउंसलिंग आपका यहाँ पे मेरिट लिस्ट थी एमए ज्योग्राफी की वो भी आ गई थी, लेकिन यहाँ पे अभी वो रिमूव हो गई है, तो आप यहाँ पे वेट कर लेना, शाम तक वो भी यहाँ पे अपलोड जो है वो हो जाएगी। तो आपकी एम ए ज्योग्राफी की यहाँ पे जो मेरिट लिस्ट थी वो भी यहाँ पे अनाउंस हो चुकी है। अगर हम लोग यहाँ पे जो आपके पीजी की डेट शीट है उसमें कुछ एक Change हो उनकी बात करें तो आपका जो ओल्ड सिलेबस का एम कॉम फोर्थ सेमेस्टर का रिस्क मैनेजमेंट का पेपर था उसकी डेट शीट में Change हुआ है और साथ में ही आपका एमएससी फिजिक्स फोर्थ सेमेस्टर का जो आपका न्यूक्लियर न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का पेपर था उसका यहाँ पे डेट शीट में जो है वो Change हुआ है। तो ये Change किए हुए हैं, चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले अगर हम लोग एम कॉम के पेपर की बात करें रिस्क मैनेजमेंट की, तो ये पेपर जो है वो आपका अब 23 अगस्त को दो बज दो बजे से लेके पाँच बजे तक आपका ये HPU में जो है वो होगा। तो ये जो पेपर है ये ओल्ड सिलेबस से रिलेटेड है, तो अब ये पेपर जो आपका ट्वेंटी थर्ड अगस्त को जो है वो होगा। अगर इसी के साथ हम लोग फिजिक्स वाले पेपर की बात करें तो तो आपका ये जो फिजिक्स का पेपर है न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का, ये अब जो है वो 8 अगस्त को 9 से 12 बजे होगा। तो ये थी पीजी की डेट शीट में जो भी चेंज हुए उसके बारे में। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं एचपीयू जो आपकी ग्रेजुएशन से रिलेटेड स्पेशल डेट शीट आई है उसके बारे में। तो आपकी ये जो डेट शीट आई है ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम में जिन्होंने पार्टिसिपेट करा था, मतलब इस जो स्पोर्ट्स कोटा के स्टूडेंट्स थे जिन्होंने यूनिवर्सिटी खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम में पार्टिसिपेट करा था, जिस कारण उस टाइम वो अपनी ग्रेजुएशन के जो थर्ड ईयर के स्टूडेंट थे और सेकंड ईयर के स्टूडेंट थे B A B S C B com, वो अपने पेपर नहीं दे पाए थे। तो क्योंकि उस टाइम जो था वो वहाँ पे एक इवेंट ऑर्गेनाइज हो रहा था, तो उनके पेपर जो हैं वो अब उनके लिए एक नई डेट शीट यहाँ पे अनाउंस जो है वो हुई है। तो दोस्तों ये थे हमारे आज एचपीयू से रिलेटेड कुछ अपडेट। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें तथा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।